हसन गंज प्रखंड स्थित प्राथमिक स्वास्तकिंद्र में देर रात डॉक्टर के गाईव रहने पर मरीज के परजनों ने अस्पताल परिसर में जम कर हंगामक किया महमदिया गाउनिवासी ममता देवी ने कहा कि आसा के साथ अपनी बहु का ऑपरेशन कराने प्राथमिक स्वास्तकिंद्र हसन गंज पहुँचे दस बजे मरीज को बेहोसी का इंजेक्शन लगाकर छोड़ दिया गया पीचसी में कोई डॉक्टर नहीं है जगनातपुर पंचायत को उपमुखिया रवी कुमार और वारसदस कपलेसुर मंडल ने बताय कि अस्पताल में मरीजों को समुचित स्वास्तो विधा का लाब नहीं मिल रहा है पर जणों ने सीधा रूप लगाया कि अस्पताल में समुचित दवा उपलब्ध नहीं है हम लोगों को बाजार से दवा खरीद कर लाना पड़ता है एक तरफ सरकार आम लोगों को स्वास्तो विधा मोहिया कराने के लिए लाखों करोरों खर्च करती है इसके बावजूत ग्रामनों को स्वास्तला नहीं मिल पा रहा है न समय पर डॉक्टर आते हैं नहीं दवा मिलती है प्येसी प्रभारी डॉक्टर आर्ची ठाकुर ने कहा कि मामले की जाच कर कारवाई की जाएगी अभी डॉक्टर है यहाँ? अभी कोई नहीं है एनम आसा है आसा है आसा है एनम जो हता है नर्स है इधर देखें तो क्या प्रिशानी है दवाई बगरे मिला आपको कुछ ने मिला खाली है तो यह लगा दिया हाँ अब बलता है कि आपको प्रभारी को फोन किये तो बला हम क्या करें अभी डॉक्टर यहाँ मौजुद है नहीं में निकले, छोटा-चोटा ब Korea ऩविभी हम लोगे को बोल देता कि आजने होगा करोलोगगम आपर दवाइ वगरे मिलता है कुछ में मिलता है कहां सर लगता है कुछ में मिलता है किए लिए प्रेसंट करने के लिए और राते में प्रेसंट ख़या हुआ है भुखे रगरे और बोला कि हाँ दो बज़े होगा तीन बज़े होगा चार बज़े होगा इस तरह से डर्मा करते करते अभी सारे आठ बार जिला है इसके अंडर में पेसेंट को इंजेक्शन भी लगा दिया और अभी तक डाक्टर का पता नहीं है अब हूण है तरह मारा समाच का है मेरा घ्यारा है वार्टमेमढ़ हैं हौण ऑडमीबर शमाट के जगनातपुर प Alwaysतका दवाईयं मिलता है कि बाहर से लेना पड़ Пढ़ा है क्या दवाय यहां मिलता है कि बाहर सी लेना आपका है ठीन ही मिलता क्या नम भाप का मेरा नाम का प्लेश्वर मंडल हुआ